आज का क्वेश्चन बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते हो, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कल के Exam में देखने को मिल जाएगा। यह क्वेश्चन आपका लॉन्ग में भी हो सकता है, शॉर्ट में भी हो सकता है। लॉन्ग में आएगा तो आपके Exam में लिख के आएगा शिक्षण के विभिन्न स्तर कौन-कौन से हैं, विस्तार पूर्वक उल्लेख कीजिए। शॉर्ट में आएगा तो कोई भी एक स्तर पूछ सकता है, स्मृति शिक्षण स्तर क्या है, बोध स्तर क्या है या चिंतन स्तर क्या है। कोई भी सेपरेट क्वेश्चन आ सकता है शॉर्ट टाइप में, बट लॉन्ग में भी एक क्वेश्चन आपको देखने की हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी दिख रही, नहीं दिखी तो शॉर्ट में तो पक्का मिल जाएगा ये क्वेश्चन। तो बिल्कुल भी इसे स्किप मत करना, पूरे वीडियोस को वॉच करके जाना। और एक गारंटी है कि अगर आप बुक से नहीं भी पढ़ते हैं, इस वीडियो को वॉच करके ही जाते हैं तो आप कल के Exam में इस क्वेश्चन को लिख पाएंगे और आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। गाइज अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करना, क्योंकि इन वीडियोज़ को बनाने में बहुत ज़्यादा हमें हार्ड वर्क करना पड़ता है, पीपीटी तैयार करना और देन वीडियोज़ को बनाना और देन एडिट करके अपलोड करना, तो इतनी मेहनत होती है। अगर आपको हमारे वीडियो से थोड़ी भी हेल्प होती है तो आपको कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं है, कोई पैसे नहीं लगते हैं, एक subscribe जरूर कर दिया करो। चलो गाइज स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो शिक्षण स्तर को समझने से पहले इनके जो प्रकार होते हैं उनको समझने से पहले शिक्षण स्तर को समझते हैं। जाहिर सी बात है, आप सभी को पता है हर एक चीज़ का सोपान होता है। सोपान का मतलब क्या होता है? प्रक्रिया होती है। अगर आप बिना प्रक्रिया के कोई चीज़ करोगे तो चीज़ें उतनी बेटर नहीं हो पाएंगी। आप जब एक छोटी क्लास में थे तो छोटी क्लास में पढ़ाने का तरीका अलग था, आज आप एक बड़ी क्लास में हैं, आज का एक तरीका अलग है। छोटी क्लास में आपको पता होगा अच्छे से कि सारे बच्चों को शाम को एक लाइन से बैठा देते थे तो ए और उनको टेबल रटवाते थे। एक बच्चा होता था जो सामने खड़ा होकर टेबल पढ़ता था, बाकी बच्चे याद करते थे। या अगर आपको पढ़ाया गया है A for apple, B for boy, C for cat, तो ये आपको याद कराया गया है, ना आपको इस पर चिंतन करने को बोला गया, ना इस पर बोध करने को बोला गया, एनालिसिस करने को बोला गया, सिर्फ आपको यही कहा गया इसे रटना है, रटना है, रटना है, रटना है। और नहीं रटते थे तो अगले दिन क्लास में छड़ी पड़ती थी। तो जो पहला स्तर था हमारा वो स्मृति स्तर था, जिसमें चीज़ों को हमें रट के सिखाया गया, रटने पे बल दिया गया कि चीज़ों को रटना है, तैयार करना है, याद करके आना है, कल आपको सुनाना ही सुनाना है। लेकिन जब हम धीरे धीरे छोटी क्लास से थोड़ा थोड़ा आगे आए, आठवीं नौवीं दसवीं में आए, तो चीज़ों को समझने वाली बात आई। मैथ के क्वेश्चन आप लगाए, वहाँ रटने वाली बात नहीं थी, वहाँ एक कॉन्सेप्ट समझने वाली बात थी। चीज़ों को आपने समझा और फिर आपने लगाया। और भी जो चीज़ें थी आपका उनको बोध कराते थे, उनका प्रैक्टिकल कराते थे, देखो ये चीज़ें ऐसी होती हैं, इसके पीछे का रीज़न ये है, तो कहीं ना कहीं उस पर आप बोध करते थे, चीज़ों को आप समझते थे। लेकिन वो प्रक्रिया तभी बेटर हो पाएगी जब आपने रटने रटने वाली प्रक्रिया से अगर आप गुजरे हैं। अगर आपको डायरेक्टली यही कराया जाएगा तो शायद उतना बेटर नहीं हो पाएगा। जो प्रक्रियाएं हैं उस प्रक्रिया से अगर आप गुजरेंगे तभी परफेक्ट बन पाएंगे। लेकिन चिंतन स्तर एक ऐसा लेवल होता है ना, जिस लेवल पे अभी आप हैं, आज आप चीज़ों को रट के नहीं जा रहे हैं, आज आप चीज़ों को बोध भी कर रहे हैं, पढ़ भी रट भी रहे हैं, बोध भी कर रहे हैं, लेकिन जो आपका स्तर वर्क कर रहा है वो चिंतन स्तर है। आप चीज़ों को अपने हिसाब से लिख रहे हैं, पढ़ के तो जाते हैं Exam में, लेकिन जब आपको लिखने की बारी आती है तो उस चीज़ को आप अपनी सोच समझ, अपनी अपने हिसाब से चीज़ों को लिखते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि आप बड़े-बड़े प्रश्नों का आंसर रटा नहीं जा सकता है।
तो उस चिंतन के स्तर के अकॉर्डिंग आप अपने प्रश्नों का आंसर करते हैं। यही आपका चिंतन स्तर है जो शिक्षण स्तर का सबसे टॉप लेवल होता है। और ये चीज़ें तभी संभव हो पाती जब आप रटने की प्रक्रिया से और बोध प्रक्रिया से आप गुजर चुके होते हैं, तो आप चिंतन स्तर की प्रक्रिया में अच्छे कर पाते हैं। यानी एक ऐसा स्तर होता है जहाँ पर आप अपनी हर एक समस्याओं को अपने चिंतन स्तर से सुलझा पाते हैं, वही आपका चिंतन स्तर होता है। आई होप कि शिक्षण स्तर आपको समझ में आ गया होगा। शिक्षण का एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया माना जाता है। इस शिक्षण की प्रक्रिया का संबंध अधिगम से बहुत गहरा है। पाठ्य वस्तु का अपना स्वरूप होता है जिसमें शिक्षण के विभिन्न उद्देश्यों को प्राप्त करने के अधिगम के विभिन्न स्तरों को प्रभावित किया जाता है। अधिगम का मतलब मोटिवेशन होता है। पाठ्य वस्तु को अग्रिम लिखित तीन स्तरों में प्रस्तुत किया जा सकता है। जैसे आपका स्मृति स्तर है जिसे हम मेमोरी लेवल कहते हैं, बोध स्तर। देखो गाइस, जब भी आप आंसर, जब आप हेडिंग डालो, स्मृति स्तर डाला, तो आपने मेमोरी लेवल जरूर लिख देना है, क्योंकि थोड़ा सा इंग्लिश में लिखने से ना लेखन शैली अच्छी होती है और दिखने में चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो अट्रैक्ट करती हैं जो आपका कॉपी चेक करते हैं। ठीक है, आगे का देखेंगे। बोध स्तर जिसे अंडरस्टैंडिंग लेवल कहते हैं, चिंतन स्तर जिसे रिफ्लेक्टिव एंगल कहते हैं, लेवल कहते हैं। ठीक है, तो ये आपके स्तर होते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो है मेमोरी लेवल ऑफ Teaching, हम इसकी बात करेंगे, जिसमें सीधी सी बात है, जब भी स्मृति की बात करना तो ध्यान देना, इस पर सिर्फ और सिर्फ रटने पर बल दिया जाता है, चीज़ों को रट के तैयार करने के लिए बोला जाता है कि रट के ही आना है। स्मृति स्तर विचार ही होता है, इसे शिक्षण की प्रारंभिक अवस्था माना जाता है। और देखो, इस लाइन को रटना नहीं है, लिखना है, क्योंकि आपको पता है कि पहला स्तर है। तो आप कहेंगे इसी शिक्षण को प्रारंभिक अवस्था माना जाता है। सामान्य रूप से शिक्षण का स्तर स्मृति का ही होता है। ऐसे विद्वान और कुशल शिक्षक बहुत कम दिखाई देते हैं जो अपने शिक्षण स्तर के चिंतन स्तर तक पहुंचाने में सफल होते हैं। इस स्तर के शिक्षण में केवल तथ्यों और सूचनाओं का प्रस्तुतिकरण पर रटने पर बल दिया जाता है। मैंने कहा ना कि यहाँ पर जो हमारे फैक्ट होंगे, जो नोटिफिकेशन, जो सूचनाएँ होंगी, उनको सिर्फ रटना ही रटना है। इसमें तीन स्तर के शिक्षण की क्रियाओं द्वारा पाठ्यक्रम को केवल रटने, रखने, रटने पर ही बल दिया जाता है, रखने पर नहीं है, रटने पर ही बल दिया जाता है। पाठ्य वस्तु पाठ्यक्रम के तत्वों को रखने की क्षमता का बुद्धि से कोई संबंध नहीं होता है। सीधा सीधा है कि आप चीज़ों को रटेंगे और रट के ही तैयार करेंगे। और ये जो चीज़ें हैं, बहुत सारे मंद बुद्धि के भी बालक होते हैं जो इनको रट सकते हैं, चीज़ों को रट के याद कर सकते हैं। इसका कारण है कि रटने का कार्य मंद बुद्धि वाले विद्यार्थी भी कर सकते हैं। इस प्रकार स्मृति स्तर का शिक्षण में सूझबूझ का अभाव होता है। इस स्तर में शिक्षण के विद्यार्थियों के मस्तिष्क में ज्ञानात्मक स्तर तथा तथ्यों एवं सूचनाओं को बाहर से बलपूर्वक ठूसा जाता है। भैया रट के नहीं आओगे ना तो छड़ी पड़ेगी कल की क्लास में, और पढ़ती भी थी। तो बस यही है कि अगर आप नहीं रटोगे तो आपको बलपूर्व, बलपूर्वक रटने पर जोर दिया जाएगा। और जो छोटा, जो मंद बुद्धि वाला बालक है वो भी बेचारा फिर रट के ही आएगा, क्योंकि उसको पता होगा कि अगर नहीं रट के जाएंगे तो कल की क्लास में मार खाएंगे।
सीखी हुई पाठ्य वस्तु के मूल्यांकन के लिए निबंधात्मक और वस्तुनिष्ठ दोनों प्रकार के परीक्षाओं का प्रयोग किया जाता है। उपरोक्त विवरण से स्पष्ट हो जाता है कि ऐसे शिक्षण प्रधान होते हैं जिसमें विद्यार्थियों का मानसिक विकास नहीं होता है। इस स्तर का शिक्षण ज्ञानात्मक पक्ष तक ही सीमित रहता है। इस स्तर के शिक्षण में अभिप्रेरणा का स्तर भी न्यूनतम होता है, मोटिवेशन कम होता है। सीधा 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 बात है कि बस आपको रटना ही है। विज्ञान का मूल्यांकन भी परंपरागत विधि से ही किया जाता है। वह तथा चिंतन स्तर प्रशिक्षण केवल उसी समय समय सफल हो जाता है जब पहले इस सीमित स्मृति स्तर पर शिक्षण की व्यवस्था हो। यानी यहाँ ये कहा जा रहा है कि जो अगले स्तर हैं वो तभी सफल हो पाएंगे जब आपका स्मृति स्तर क्लियर रहेगा। तो गाइस स्मृति स्तर समझ में आ गया। यहाँ पर बलने पे, यहाँ पर आपको रटने पे बल दिया जाता है और अगर आप नहीं भी रट रहे हैं तो आपको बलपूर्वक रटने पे बल दिया जाएगा शिक्षण के द्वारा। जो शिक्षक होंगे उनके द्वारा आपको चीज़ों को रटने के लिए बोला जाएगा। तो बस यही है, आप समझ जाए गए होंगे और अच्छे से लिख पाएंगे। स्मृति स्तर के शिक्षण के लिए सुझाव क्या हो सकता है, जो आपके टीचर्स हैं उनके लिए क्या है? शिक्षक को चाहिए कि वह केवल ज्ञानात्मक उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयास करे। मतलब जो फैक्टुअल फैक्चुअल चीज़ें हैं, सिर्फ जो हमारे फैक्ट वाली चीज़ें हैं उनको, उनका उद्देश्य होना चाहिए कि उन्हीं चीज़ों को बच्चों को रटाएं, उन चीज़ों को याद कराएं। प्रस्तुत की जाने वाली पाठ्य वस्तु सार्थक होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप जो पढ़ा रहे हो बिना मतलब की चीज़ें हैं। शिक्षण के सभी बिंदुओं का समग्र रूप से प्रस्तुत करना चाहिए, सारी चीज़ों को बताओ, कुछ भी छोड़ो ना। पुनर्बनन प्रणाली का प्रयोग करो, मतलब अगर बच्चा नहीं पढ़ रहा है तो उसको भी ध्यान दो कि कैसे नहीं पढ़ेगा, उस पर आप अपना जो भी लॉजिक लगा सको लगाओ। जब विद्यार्थी थके हुए हों तो शिक्षण ना करो, क्योंकि क्योंकि आपको पता है कि रटने वाली चीज़ें एक टाइम के बाद आपको नहीं याद होती हैं, कितना भी आप पढ़ो। तो जब थक गए हो बालक तो उस टाइम आप शिक्षक शिक्षक का काम, शिक्षण का कार्य ना करो, उस टाइम आप स्टॉप कर दो, अगले दिन पढ़ाओ या कुछ टाइम बाद पढ़ाओ। बोध स्तर जिसे हम अंडरस्टैंडिंग लेवल ऑफ टीचिंग कहते हैं, बोध स्तर के शिक्षण के लिए पहली शर्त है स्मृति स्तर के शिक्षण का होना। इसके अभाव में वंचित परिणाम प्राप्त करने की आशा करना एकमात्र कल्पना है। यानी अगर आप बोध स्तर में अच्छा करना चाहते हैं तो स्मृति स्तर आपका पहले से अच्छा होना चाहिए। बोध स्तर पर विद्यार्थियों का सामान्यीकरण सिद्धांतों तथ्यों को संबंध में बोध कराने पर बल देते हैं, एनालिसिस कराते हैं। शिक्षक को अपने इस प्रयास में सफलता मिल जाती है तो विद्यार्थियों के नियमों को पहचानने, समझने, उन्हें प्रयोग करने का क्षमता विकसित करते हैं। वही मैंने कहा कि जितने भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं और उनको डेवलप करते हैं आपके अंदर, ठीक है, उन चीज़ों को बेटर करते हैं, उनका प्रयोग कैसे करना है उन चीज़ों को भी सिखाते हैं। इन प्रयासों का परिणाम स्वरूप शिक्षण अर्थ पूर्ण हो जाते हैं। दूसरे शब्दों में बोध स्तर का शिक्षण में शिक्षक प्रयास करता है विद्यार्थियों के बौद्धिक व्यवहारों को विकसित करने का, ठीक है, और अधिक से अधिक अवसर प्रदान किए जाते हैं। इससे समानवीकरण, सूझबूझ तथा समस्याओं को सुलझाने का आवश्यक सुविधाएं विकसित हो जाती हैं। तो जाहिर सी बात है, चीज़ों को एनालिसिस कराते हैं, कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कराते हैं, उनका प्रयोग करना सिखाते हैं, ये बोध स्तर का है।
और शिक्षण के लिए सुझाव क्या हो सकते हैं? शिक्षक को बोध स्तर के शिक्षण की समस्याओं पर विचार करते हुए उनके समाधानों हेतु तो उचित प्रयास करना चाहिए। बोध स्तर के प्रत्येक सोपान जो प्रक्रियाएँ हैं का अनुसरण क्रमबद्ध रूप से करें। ये सारे कुछ स्टेप्स हैं जो शिक्षण के लिए सुझाव, इनको आप लिख पाएंगे। शिक्षण के लिए सुझाव अपनी तरफ से भी अच्छे अच्छे लिख पाएंगे। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आप इनको रट के जाओ, इनको रटना नहीं है, आपको अपने हिसाब से लिखना है। और चिंतन स्तर यही है कि आपका दोनों स्तर पहले से क्लियर होना चाहिए। इस बात को हमेशा ध्यान देना, जब अगले स्तर में जाओगे तो पिछले स्तर की बात कर लेनी है, तभी अगले स्तर की बात करनी है कि वो बहुत ज़रूरी है इस स्तर के लिए। तो एक आपका पहला लाइन होगा, ठीक है। इसका अर्थ यह है कि किसी कक्षा में स्मृति और बोध स्तर का शिक्षण नहीं हुआ है तो वह चिंतन स्तर का शिक्षण सफल और प्रभावशाली हो ही नहीं सकता है। अतः चिंतन स्तर के शिक्षण के लिए आवश्यक है कि शिक्षण की व्यवस्था पहले सीमित स्मृति और फिर बौद्ध स्तर का हो चुकी हो। दूसरे शब्दों में चिंतन स्तर का शिक्षण समस्या केंद्रित शिक्षण होता है। यहाँ पर हर तरह की समस्याओं को आप जो है सुलझा पाते हैं और यहाँ पर परिस्थितियों में कक्षा का वातावरण खुला हुआ होता है। इसमें कोई भी बच्चा अपना ओपिनियन, अपना राय दे सकता है। टीचर कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछता है तो सभी अपने अपने विचार रखते हैं, क्योंकि यहाँ का वातावरण खुला हुआ होता है। आपके, आपकी सोच कुछ और हो सकती है उस चीज़ को लेके और किसी की कुछ और हो सकती है। तो यहाँ पर आप अपनी अपनी विचारधाराओं को रखते हैं। इसके शिक्षक, इसमें शिक्षक विद्यार्थियों के सामने ऐसी समस्याएं उत्पन्न करता है जिसमें विद्यार्थी पे इतना मानसिक तनाव पैदा होता है कि वह स्वयं प्रेरित होता है और सक्रिय होकर समस्याओं को सुलझाने के लिए अपनी कल्पनाएं बनाकर उसका परीक्षण करने का आरंभ कर देता है। आई होप कि गाइस सभी को क्लियर हो गया होगा। शिक्षण के लिए क्या सुझाव है। चिंतन स्तर की शिक्षण में सफलता, शिक्षण की सफलता के लिए यह आवश्यक है शिक्षक को विद्यार्थियों की आकांक्षाओं का स्तर को ऊंचा उठाएं। शिक्षक को चाहिए, शिक्षक शिक्षण को चाहिए कि वह विद्यार्थियों के चिंतन स्तर के शिक्षण में प्रवेश उसी समय दे जब वे स्मृति और बोध स्तर सफल कर चुके। गाइज आई होप कि क्लियर हो गया होगा। इन पीपीटीज को तैयार करना, इसके बाद इन वीडियोज़ को बनाना और लगातार दो से तीन वीडियोज़ शूट करने में, बोलने में दिक्कत होने लगती है। तो आई होप कि आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा और अब आप जो है इन प्रश्नों को तैयार करके जाएंगे। कल के एग्जाम में हमारी तरफ से कुछ नंबर्स आपको ऐड हो गए हैं, तो आप इन्हें ज़रूर पढ़ के जाइएगा। एक क्वेश्चन आपको कल देखने को मिलेंगे। चैनल पे पहली बार थे तो आप ज़रूर subscribe कर लीजिएगा। Thank you guys, जय हिंद।